Mpokket instant loan app, ज़्यादातर इस एप्लीकेशन से पाँच सौ रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये का ही loan मिलता है। ज़्यादातर लोग इस बात को लेकर इस loan एप्लीकेशन से loan apply नहीं करते हैं। पहले आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं, सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की अप्रूवल हमें मिली है mpokket loan application से। तो इसे हम पाँच मिनट के अंदर अंदर अपने बैंक खाते में विड्रॉल कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आप नया नया जॉब करना स्टार्ट किए हैं या फिर आप हाउस वाइफ हैं, कोई काम करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप mpokket एप्लीकेशन से घर बैठे बैठे loan apply कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई करते हैं mpokket एप्लीकेशन से loan, तो आपको 500 से लेकर 1000 रुपये का ही मिलता है loan. तो इसमें आप अगर लिमिट को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो बिल्कुल एक सरल उपाय बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से, जिससे आपकी लिमिट 101% इंक्रीज़ हो जाएगी। तो शुरू करें ये वीडियो। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप mpokket एप्लीकेशन से loan apply करने के लिए एलिजिबल कब होते हैं। देखिए, अगर आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड बन चुका है तो आप आसानी से mpokket एप्लीकेशन से loan ले सकते हैं। स्टूडेंट के लिए स्टूडेंट आईडी प्रूफ के माध्यम से आपको loan प्रोवाइड किया जाता है। अगर आपका सोर्स ऑफ इनकम सैलरी से है तो आप जो है पैन इंडिया इस एप्लीकेशन से आवेदन कर सकते हैं। मैक्सिमम फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का loan ये एप्लीकेशन प्रोवाइड कर देती है। आप अपनी बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे तो आपको loan इंस्टेंट मिल जाएगा। तो आइए 2024 में mpokket एप्लीकेशन से loan कैसे अप्लाई होगा, इसका लाइव प्रोसेस आपको इस वीडियो में दिखाते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। चैनल पे अगर पहली बार पधारे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। आइए स्टार्ट करते हैं।
mpokket एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आपको वहां पे सबसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। हमने ये प्रोसेस कंप्लीट किया है। अब हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपके सामने ये इंटरफेस नज़र आता है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, एक ओटीपी वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आप इस एप्लीकेशन के होम पेज के ऊपर पहुंच जाएंगे। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर mpokket एप्लीकेशन का होम पेज ओपन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, देखिए कंप्लीट योर प्रोफाइल का ऑप्शन नज़र आता है। अब मैं आपको पहले एक बात बताना चाहूँगा, इस एप्लीकेशन में आपको जो है एक हज़ार रुपये से लेकर फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का loan ऑफ़र किया जाता है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अभी अवेलेबल लिमिट हमारी ज़ीरो आ रही है। अब हम इस प्रोफाइल को कंप्लीट करेंगे और यहाँ पर कितने ऑफ़र हमें लिमिट के रूप में मिलता है, अब हम यहाँ पर लाइव देखने वाले हैं। बस दोस्तों क्या करना है, कंप्लीट प्रोफाइल पे हमें क्लिक करना है। अब देखिए सारे स्टेप आपके सामने ओपन हो जाएंगे। सबसे पहले आपको केवाईसी इन्फॉर्मेशन डालनी है, उसके बाद आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालनी है और उसके बाद आपको बिजनेस इन्फॉर्मेशन डालनी है, एक सेल्फी अपलोड करनी है और नीचे आपको जो है सबमिट करना होगा। अब पहले हम स्टार्ट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपके सामने पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालने का ऑप्शन नज़र आएगा। अब आपको क्या करना है, मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट नेम में आपको फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम में आपको लास्ट नेम डाल देना है और आपको अपना जेंडर चूज़ करना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और आपको मैरिटल स्टेटस चूज़ करना है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन कितनी है, as per father name KYC document के ऊपर कैसा है वो यहाँ पर टाइप करना है, मदर नेम डालना है और उसके बाद बस आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
अब दोस्तों आपके सामने पर्सनल इन्फॉर्मेशन का दूसरा पार्ट ओपन हो जाएगा। अब इसमें क्या करना है दोस्तों, आपको अपना एड्रेस बताना है। पिन कोड के साथ यहाँ पर आपको एड्रेस फिलअप करना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर सेम एज परमानेंट एड्रेस पे क्लिक करेंगे और नीचे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, केवाईसी इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर वीडियो केवाईसी भी आप कर सकते हैं, इसके बाद पैन वेरिफिकेशन के माध्यम से भी आप केवाईसी कर सकते हैं और आधार ओटीपी से भी आप केवाईसी कर सकते हैं। सबसे फास्टेस्ट तरीका जो है लास्ट वाला है, इसमें आपके आधार कार्ड के साथ आपका नंबर लिंक होना चाहिए, उसी नंबर से आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट करना है, तभी ये जो है आपका केवाईसी का प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो हम यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब सबसे पहले यहाँ पर हम अपना पैन नंबर डालेंगे और आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर के ऊपर ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर डाल के हमें सबमिट करना होगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अब हम बैक चलेंगे। अगर आपका बिजनेस नहीं है तो यहाँ पर आपको बिजनेस की इन्फॉर्मेशन डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप यहाँ पर सिंपली अपनी इन्फॉर्मेशन सबमिट कर सकते हैं। अब हमें टेक सेल्फी पे क्लिक करना है, एक सेल्फी यहाँ पर अपलोड करनी होगी और उसके बाद हम यहाँ पर आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। अब दोस्तों हमारी एप्लीकेशन सारी फिलअप हो गई है। अब हम कंप्लीट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, अब नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपने बैंक का आईएफएससी कोड सबसे पहले डालेंगे। अब आपको यहाँ पर जो है अपना अकाउंट नंबर डालना है और कंफर्म करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये इन्फॉर्मेशन डाल के हम आगे चलते हैं। कि दोस्तों जब आप दोबारा अपने होम पेज के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर जो है आपको अपना loan अमाउंट सेलेक्ट करना है, उसके बाद टेन्योर चूज़ करना है और रिक्वेस्ट loan पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पर अभी जो है हमारा प्रोफाइल जो है अप्रूवल के लिए गया हुआ है। अभी जो है टीम यहाँ पर वर्क कर रही है। जैसे ही हमारा ये प्रोफाइल अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पर विद इन टू या थ्री सेकेंड के अंदर अंदर हमारे इस बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो जाएंगे।
दोस्तों आपको दूसरा प्रोफाइल अपना ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की क्रेडिट लिमिट हमें ऑफर की जा रही है। बस हम यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे और ये हमारी लिमिट अप्रूव हो जाएगी। अब दोस्तों देखिए जैसे ही हमने एक्सेप्ट किया तो wow, now you can borrow up to seventeen thousand five hundred, तो हमें सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये तक का loan मिल सकता है। पर इसमें भी एक कंडीशन है, आप इसे ऑनलाइन पेमेंट में यूज़ कर सकते हैं या आप, आप ईएमआई में ले सकते हैं। तो यहाँ पर रिक्वेस्ट loan पे हम क्लिक करेंगे, ईएमआई वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार और छः हज़ार रुपये की loan ऑफ़र अनेबल हो चुकी है। मतलब हम तीन हज़ार भी विड्रॉल लगा सकते हैं एक टाइम में, चार हज़ार का भी विड्रॉल लगा सकते हैं और पाँच हज़ार का भी विड्रॉल मिल सकता है और छः हज़ार रुपये का विड्रॉल हमें बड़ी आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले अपना loan अमाउंट चूज़ करना है। जैसे ही आप loan अमाउंट चूज़ करते हैं तो इसकी सारी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी, जैसा कि मैं अब आपको दिखा देता हूँ। देखिए छः हज़ार रुपये वाला loan हमने सेलेक्ट किया है छः महीने के लिए।
टोटल यहाँ पर डिडक्शन होने वाली है सात सौ उनतीस रुपये की। अमाउंट जो हमारे बैंक खाते में आएगी five thousand two hundred seventy one rupees और हमें इंटरेस्ट के रूप में एट सिक्सटी सेवन रुपीज़ देने होंगे। इसके अलावा टोटल रीपेमेंट अमाउंट बनेगी सिक्स एट सिक्स सेवन। तो आप कैलकुलेशन करके देख लेना कि आपको कितना loan ये कॉस्टली करने वाला है। छः महीने के लिए आपको ये इंस्टॉलमेंट देनी होगी। बस आपको रिक्वेस्ट loan पे क्लिक करना है, आपकी रिक्वेस्ट सबमिट होगी, एक एग्रीमेंट बनेगा और आपके खाते में पैसे जो आपने बैंक अकाउंट ऐड किया है उसमें तुरंत ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो दोस्तों ये ओवरऑल प्रोसेस है इस एप्लीकेशन से loan apply करने का, मैंने सारी जानकारी आपको दे दी है। अब दोस्तों हम आपको ये बताते हैं कि mpokket application में आपको लिमिट कैसे इंक्रीज़ करनी है। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो मैंने आपको एक लास्ट वीडियो में ब्रांच एप्लीकेशन से ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ का loan विड्रॉल करके दिखाया था। वो भी एप्लीकेशन सबसे पहले पाँच सौ रुपये का ही loan देती है। काफ़ी सारे हमारे व्यूअर्स यही कह रहे थे कमेंट में कि सर ये एप्लीकेशन सिर्फ पाँच सौ से लेकर एक हज़ार का ही loan देती है, पर मैंने आपको वहाँ पर भी लाइव दिखाया है कि ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ का loan जो है उस एप्लीकेशन से भी मिल जाता है। वैसे ही ये एप्लीकेशन काम करती है। देखिए मुझे भी फर्स्ट टाइम पाँच सौ से लेकर एक हज़ार रुपये का loan इस एप्लीकेशन के द्वारा दिया गया था। जब मैंने इस loan को रीपे कर दिया, एक दो बार मैंने loan apply करके देखा तो मेरी लिमिट ये धीरे धीरे सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक पहुँच गई है। तो बात सिंपल है, ये एप्लीकेशन आपको लेवल अप वाला loan प्रोवाइड करती है। जैसे जैसे आप loan को रीपे करते जाएंगे उसी तरीके से टाइम टू टाइम आपकी लिमिट इंक्रीज होती रहेगी। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी loan apply करने में। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक करिएगा। loan apply करना चाहते हैं तो जाइए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस एप्लीकेशन का आपको लिंक मिलेगा। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.